नमस्कार, जीरो से जिनियर्स तक की एक और नए special वीडियो क्वीट टेस्ट में स्वागत है आपका आज की इस वीडियो क्वीट टेस्ट में हम आपसे पूछेंगे समन्ने ज्यान विज्यान और करेंट अफेयर्स के 25 इंपोर्टेंट सलिक्टिड सवालों को और आपको इस 25 से सवालों में कम से कम 12 का आंसर देना होगा तो ध्यान से खेलिएगा चलिए सुरू करते हैं पहला प्रस्ट है कूची पूरी कहां के निरित्य परनाली है आपको जबाब सोचने के लिए मिलेंगे 5 सेकिंड का समय ज़्यादा समय चाहिए तो आप वीडियो को रोक सकते हैं तो आंसर सोचने के लिए समय सुरू होते हैं अब सही आंसर है ओप्शन नमबर बी अंध्रा परदेश क्वेशन नमबर टू हर वर्स बीसवा बाग दीवस कब मनाया जाता है सही आंसर है ओप्शन नमबर ए 39 जुलाई को क्वेशन नमबर टिन थाइलेंड में परमुख्य धर्म कौन सा है सही आंसर होगा ओप्शन नमबर सी बाद्र धर्म क्वेशन नमबर फोर दिलंगाना का मुख्य मंतरी कौन है सही आंसर है ओप्शन नमबर बी के चंद्र सेखर राओ क्वेशन नमबर फाइब पंचायत राज ब्यवास्था को अपनाने वाला पहला राज्य कौन सा था सही आंसर होगा ओप्शन नमबर बी राजास्थान क्वेशन नमबर फाइब राज्य साभा के वर्तमान उप साभापती कौन है सही आंसर है ओप्शन नमबर बी हर्यवान से नरायन सिंग क्वेशन नमबर सेविन भारतिय रिजर्ब बैंक के गवर्णर कौन है सही आंसर है ओप्शन नमबर बी सक्तिकांत दास क्वेशन नमबर इट सुचना का अधिकार अधिनियम यानि की आटी आई की सवर्ड्स अस्तित्वा में आया सही आंसर है ओप्शन नमबर सी दो हजार पाच क्वेशन नमबर नाइन साधा बाहार वन कहां पाए जाते हैं साधा बाहार वन कहां पाए जाते हैं सही आंसर है ओप्शन नमबर टी उप्युक्त सभी जगा उत्री अमेरिका भारत और मलेसिया ये सभी क्वेशन नमबर टी बीश्वा हेपेटाइटिस दिवस हर वर्ड्स कब मनाया जाता है सही आंसर है ओप्शन नमबर ए 28 जुलाई को और आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करे हैं तो आप अपने फोन के इंटरफेस के सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करके सब्सक्राइब कर लिजिए और वेल आइकोन को दवा दिजिए क्योंकि ये चैनल आपके सिल्लेबस पर और करता है धन्याबाद आगे सवाल है भारत में सबसे अधिक रावर उत्पादन करने वाला राज कौन है? सही आंसर होगा ओप्शन नमबर बी केरल कोईशन नमबर बारा यामुना नादी का वाइदिक नाम क्या है? सही आंसर है ओप्शन नमबर ए सर्सवाते कोईशन नमबर तेरा काबुद्दर की उम्र कितनी होती है? आंसर होगा ओप्शन नमबर सी 15 से 20 साल कोईशन नमबर चौदा भारत में मीथे नगैस का 12 सरोत क्या है? सही आंसर है ओप्शन नमबर बी धान की खेत कोईशन नमबर पंदरा केचुआ में कितने हिर्दाय होते हैं? आंसर होगा ओप्शन नमबर डी चार हिर्दाय होते हैं कोईशन नमबर 16 अध्याक्ष कौन है? सही आंसर होगा ओप्शन नमबर बी ब्रीज राज सार्मा अध्याक्ष कौन है? ब्रीज राज सार्मा कोईशन नमबर 17 किस मिट्टी में केसी का सबसे अधिक परभावसाली होती है? सही आंसर होगा ओप्शन नमबर A चीकनी मिट्टी कोईशन नमबर 18 भारत में गेहूं का सबसे अधिक उत्पादन किस राज्य में होता है? भारत में गेहूं का सबसे अधिक उत्पादन किस राज्य में होता है? सही आंसर होगा ओप्शन नमबर D उत्तर परदेश कोईशन नमबर 19 रिंग्स ओफ फायर किस से संबन्दित है? रिंग्स ओफ फायर किस से संबन्दित है? सही आंसर है ओप्शन नमबर D उप्युक्त सभी से भुकांप से चोआला मुखी से परसांत महासागर से ये सभी कोईशन नमबर 20 किसान क्रेडिट कार्ड योजना की सुरुआत कब हुई? किसान क्रेडिट कार्ड योजना की सुरुआत कब हुई? सही आंसर है ओप्शन नमबर B 1998-99 कोईशन नमबर 21 सबसे अधिक रावर किस देश में उत्पन होता है? महाँ प्रस्ण था सबसे अधिक रावर किस राज्य में होता है? तो आंसर था केरल और यहाँ प्रस्ण है सबसे अधिक रावर किस देश में उत्पन होता है? इसका आंसर होगा ओप्शन नमबर A थाईलेंड क्वेस्चन नमबर 22 मूनसी प्रेम चंद्र किस पत्रिका के संपादक थे? मूनसी प्रेम चंद्र किस पत्रिका के संपादक थे? आंसर होगा ओप्शन नमबर B हन्स पत्रिका क्वेस्चन नमबर 23 भारत में क्रीसी जनगरना कितने वर्स में होती हैं? सही आंसर होगा अप्शन नमबर B पाच वर्सों में क्वेस्चन नमबर 24 पाचक रस में कौन सा अमल एसिड पाया जाता है? पाचक रस में कौन सा असिड पाया जाता है? सही आंसर होगा अप्शन नमबर B अमीनो अमल क्वेस्चन नमबर 25 अमित साहर जी जेल कब गये थे? ये प्रस्टन पिछले वीडियो के क्यूफर यूब में पुछे गये थे और आप लोगों ने बहुत अच्छा रिस्पॉंसर दिये आप सभी को कॉमेंट करने के लिए बहुत बहुत धन्याबाद सही आंसर है आप्शन नमबर B 2010 में क्वेस्चन नमबर आपके लिए भारतिये किरकेट कांट्रोल बोर्ड यानि की ICC के बारतिये किरकेट कांट्रोल बोर्ड मतलग BCCI के वर्तमान अध्यक्ष कौन है यदि आप राइट आंसर बता सकते हैं तो सिंप्ली आपको कमेंट वरक्स में जाना होगा वहां पर लिखना होगा Q4U और इसके राइट आंसर वीडियो पसंद आया तो लाइक करके अपने मितर जनों में सेयर जरूर करिए आप से है तो आई बटन पर किलिक करके और भी वीडियोज को देख सकते हैं आप हमारे साथ रेगुलर जरूर बने रहिए और अपना ध्यान रखे मिलता हूं फिर नेक्स्ट नए वीडियो में आपके साथ जय हिंद जय भारत